Hello everyone, this is Satpal and you are watching options seller और आज का वीडियो है, इसमें मैं आपको बताऊंगा कि आप Ironfly को किस तरह से अड़ेस्ट कर सकते हो एक अड़ेस्टमेंट है बहुत अच्छा जो मैं आज आपके साथ शेयर करूँगा और साथ ही मैं आपको एक छोटा सा Homework भी दूँगा जो आपको करना है, जहां पर आपको बताना है कि जो Adjustment मैं ने किया है पहले मैं आप से पूछूँगा basically कि वो Adjustment क्या है उसके बाद मैं खुद भी आपको करके दिखाऊंगा तो ये वीडियो ये interesting होने वाला है, knowledgeable होने वाला है तो इसको पूरे focus और attention के साथ आप देखे तो मैं आपको screen के उपर लेकर चलता हूँ और वहाँ पर ये आपको practically दिखाता हूँ लेकिन screen पर जाने से पहले मैं आपको बता दूँ की हाल ही में चैनल ने 20,000 subscriber पूरे किया है तो अभी जनमास्ट में भी आ रहा है तो अभी जो मैंने course डाल रखे हैं उन पर special offer आपको देखने को मिलेगा तो अगर आपने अभी तक option seller की app को download नहीं किया है तो नीचे मैंने description में link दे दिया है link पे जाके आप app को download कर सकते हो और कुछ special offer मैंने चला रखे है क्योंकि अभी दो event है एक तो चैनल ने 20,000 subscriber पूरे किये है और दूसरा अभी जनमास्ट में भी आ रहा है तो अभी मैंने एक offer run कर रखा है जिसको आप avail कर सकते हूँ यहां पर आपको 40-50% तक का discount देखने को मिलेगा तो आप app को download कर सकते हो और वहां पर यह courses आपको देखने को मिल जाएंगे तो चलिए अब screen के उपर चलते हैं और मैं आपको दिखाता हूँ कि ironfly को आप किस तरह से manage कर सकते हो तो देखे यह मैं आपको screen के उपर ले आया हूँ यहां पर आप मैं आपको एक ironfly को trade करके दिखाता हूँ तो देखे मार्केट अभी trade कर रहा है 19.577 पर 19.600 है वो almost at the money का level है तो मान लीजे यहां पर आप एक ironfly को trade करते हूँ तो मैं एक ironfly को यहां पर लगा देता हूँ monthly series में आपको trade करना है तो 19.600 जो की almost at the money का level है वहां का एक call option में sell कर देता हूँ एक load यहां पर मैं sell कर रहा हूँ 19.600 का एक put option में यहां पर sell कर देता हूँ इससे 300 point नीचे आके और 19.300 का एक put option में यहां पर buy कर लेता हूँ और 19.600 से 300 point उपर जाके और 19.900 का एक call option में यहां पर buy कर लेता हूँ तो यह मैंने एक ironfly को यहां पर deploy कर दिया है यह मेरा payoff chart बनता है अगर market इस range में रहेगा तो मुझे profit होगा उपर या नीचे जाएगा तो मुझे loss होगा और मेरा maximum loss कितना यहां पर 3700 रुपीज का मेरा maximum loss है और maximum profit है वो 11,000 रुपीज का है ठीक है अब यहां पर आप देखे risk reward है वो तो अच्छा खाजा है लेकिन मेरे break even कहां पर है market अगर इस range में रहता है तो मुझे profit होगा market अगर नीचे जाता है तो loss कहां से आना शुरू होगा वो आप देखे नीचे की तरफ आपका loss है वो 19,376 के beyond अगर market नीचे जाता है तो आपको loss आना शुरू होगा और उपर की तरफ आपका जो break even है वो 19,824 का है ठीक है इसके उपर अगर market जाता है start कर देता है तो आपको यहांपे adjustment करने की ज़रूत पड़े गिए अगर आपको उपर की तरफ मान लीजे market जाता है तो उपर की तरफ आपको loss आएगा तो यहांपे आपको adjustment करना पड़ेगा तो यह adjustment अब आप क्या कर सकते हूं तो यह चोटा सा homework है मैं चाहता हूँ कि जो मैं आपको बता रहा हूँ वो आप सीखे मैं आपको ये बता भी दूगा करके कि एडजस्मेंट किस तरह से होगा लेकिन उससे पहले मैं आपको पे ओफ चार्ट दिखाना चाहता हूँ कि आप अपने दिमाग पर थोड़ा जोड डालिए और खुद से पूछे कि ये एडजस्मेंट मैंने क्या किया है ये जो पे ओफ चार्ट ये बन रहा है इसके पीछे क्या एडजस्मेंट हो सकता है क्या मोडिफिकेशन मैंने किया है जिससे पे ओफ चार्ट इस तरह का बन रहा है तो देखे अभी आपके स्क्रीन पर एक फोटो आएगी इसी यह जो ironfly है इसके अंदर जो adjustment में आपको दिखाने वाला हूँ वो adjustment करने के बाद यह payoff चार्ट बनता है जो आपको स्क्रीन पर अभी यह photo देखने को मिल रही है यह adjustment मैंने किया है तो बताएए यहाँ पर वीडिय break-even है वो 19.824 का है और यहाँ पर आप देखे आपका जो break-even है यह almost 20,150 के आसपास का आपका उपर की तरफ break-even है मतलब आपने अपने break-even को 300.2 पर shift कर दिया है तो यह adjustment है यह क्या हो सकता है यह हलाकि मैं आपको बताऊंगा भी लेकिन वीडियो को pose करके और आप खुद द दिया pay-off chart की इसको आप देखे कोशिश कीजिए खुद से इसको crack करने की कि यहाँ पर क्या adjustment मैंने किया होगा चलिए तो अब मैं आपको दिखाता हूं कि यहाँ पर मान लीजे market ऊपर की तरफ मुझे challenge करता है तो क्या adjustment हमें करने पड़ेंगे ठीक है तो देखे आपको करन आपने buy किया और further out the money में जाके multiple put option आपने sell किये उसी तरह से अगर उपर की तरफ market आपको challenge करता है तो एक call option आप buy कीजे और उसके against multiple call option आप sell कर दीजे इससे होगा क्या उपर की तरफ जिस तरफ market ने आपको challenge किया है उस तरफ आपका जो break on है वो shift हो जाएगा तो यह आप आप उपर की तरफ अपना break on देखिए यहाँ पे है 9824 आप 9800 मानके चलिए जो उपर की तरफ आपका break on है वहाँ का एक call option आप buy कीजे तो option चे इनको में open कर लेता हूँ 9800 जो की मेरा उपर की तरफ break on है इसका एक call option मैं buy कर लूँगा अब देखिए इसको buy करने के लिए और मैंने market को कितने रुपए पे किये हैं 106 रुपए 106 रुपीज मैंने market को pay किये हैं अब मुझे यह market से वापस लेने हैं तो उपर की तरफ चलते हैं उपर आप किया 106 रुपए that means मैं इसके 3 लोट sell कर दूँगा तो यह मैंने एक ratio spread यहां पर add कर दिया है क्या किया है मैंने 9800 का एक call option buy किया उसके लिए मैंने market को 106 रुपए pay किये और उसके बाद मैंने 20,050 का call option है इसके 3 लोट sell किये हैं जब मैंने इसके 3 लोट sell किये हैं तो मैंने almost 160-110 रुपए market से वापस ले लिये हैं तो जितना मैंने market को pay किया था उतना मैंने market से वापस ले लिया है मैंने net market को इस adjustment बे एक भी रुपया नहीं दिया है और इसका effect क्या आएगा ये देखे ये इसका effect आता है यही photo मैंने आपको दिखाई थी लेकिन ये चीज मैंने है math ये तो मेरा original trade है 9600 का call और put दोनों मैंने sell कर रखे है 19300 का put मैंने नीचे buy किया है 9900 का call option है ये उपर buy किया है ये तो मेरी जो normal iron fly है वो होगी लेकिन adjustment मैंने क्या किया उपर की तरफ जो break even था वहां का एक call option buy किया और उससे उपर जाके और तीन call option sell कर दिये कौन से strike के जहां का premium मुझे इतना मिल रहा था कि अगर मैं उसको 3 से multiply करूँ तो जितना मैंने market को pay किया है उतना या उससे ज़्यादा premium मुझे मिल जाए और इसके पीछे का logic क्या है कि मैं इस adjustment में market को एक भी रूपया नहीं देना चाहता हूं मैं net credit में रहना चाहता हूं तो ये adjustment करक कि मैंने अपने break-on को उपर की तरफ shift कर दिया है मैंने market को एक भी रूपया नहीं दिया है और जो मेरा trade है उसका अब जो break-on है ये आप देखे उपर की तरफ shift हो गया है originally ये कितना था 19,800 के आस पास का मेरा break-on था उपर की तरफ और अब आप देखे मेरा break-on है ये है 20,138 तो almost 300 point उपर आपने अपने break-on को shift कर दिया है और जो adjustment आपने किया है उसमें आपका कोई खर्चा नहीं हुआ है आपने market को net किसी तरह का कोई debit पे नहीं किया है यहाँ पे आप credit में ही हो एक दो रुपए के margin requirement अलग चीज़ है और market को debit पे करना अलग चीज़ है इस trade में मैंने market को 1 भी रुपया debit पे नहीं किया है debit वो होता है जब हम option को buy करते हैं तब हम market को जो पैसा पे करते हैं उसको debit बोलते हैं तो यहाँ पे मैंने debit पे नहीं किया है मैंने market से कुछ पैसे लिये हैं लेकिन हाँ आपकी जो margin requirement है ये उपर जाएगी लेकिन again मैंने आपको बता रखा है कई वीडियो में मैंने आपको बताया है कि ये जो आपकी margin requirement है यहाँ पे आप देखिए 2,36,000 आपकी margin requirement है almost 2.5 lakh आप मानके चलिए तो ये जो आपकी margin requirement है इसको आप किस तरह से tackle कर सकते हो तो देखिए weekly options है उनको आप use कीजिए अगर आप weekly options को use करते हो जैसे यहाँ पे आप देखिए मैंने 20,050 के call option के 3 load sell कर रखे हैं अब यहाँ पे मैं क्या करूँगा ये तो September month की series में मैं trade कर रहा हूँ जो current weekly expiry है वो कभी की है 7 September की तो आप देखिए 7 September का अगर आप 20,000 का 20,100 का एक call option या दो call option buy कर लेते हो तो आपकी जो margin requirement है ये drastically कम हो जाएगी तो ये चीज़ मैं कई बार बता चुका हूँ और मैं आप सभी को recommend भी करता हूँ कि weekly options में आप trade मत कीजिए उनको सिर्फ आप use कीजिए एक तो hedging purpose के लिए और दूसरा margin benefit के लिए अगर आप weekly options को आपको use ही करना है तो ये दो चीज़ होनी चाहिए जिनके लिए आपको use करना है वहाँ पे आप trade इतना मत कीजिए trade आप monthlies में कीजिए तो ये है वो adjustment जो आप एक iron fly में कर सकते हो standard iron fly ये आपकी है उसके बाद कोई बहुत complex चीज मैंने नहीं की है मैंने basically एक छोटा सा ratio spread यहाँ पे add कर दिया है उपर की तरफ जहाँ आपका break even है वहाँ का एक call option buy कीजिए और उससे उपर जाके multiple call option आप sell कर दिजिए similarly अगर आपको market नीचे की तरफ challenge करता है तो नीचे की तरफ जहाँ आपका break even है वहाँ का put option आप buy कीजिए और उससे नीचे जाके और multiple put option आप sell कर दिजिए और उससे इस तरह का effect आएगा आपका जो break even है वह 200-300 point उपर या नीचे shift हो जाएगा मतलब आपको market से और space मिल जाएगी और time आप दे रहे हो और space आप market को दे रहे हो कि market आपके against जा रहा है तो आपने market को squeeze नहीं किया है अभी आप market को 200-300 point के space और दे रहे हो कि market आपके against चला जाए और market अगर वहाँ पे भी expire हो जाता है तो भी आपको profit होगा और reverse होता है तो भी आपको profit होगा लेकिन अगर market still continue करता है अगर आपका view है कि market यूनिय डिरेक्शनली उपर या नीचे जा सकता है वहाँ पे आप या adjustment मत कीजिए वहाँ पे आप फस सकते हो तो चलिए यह है वह adjustment जो आप यूज कर सकते हो एक iron fly में iron fly यह काफी profitable strategy है और beginners को मैं mainly यह चीज़ recommend करता हूँ कि आपको iron fly को trade करना चाहिए क्योंकि जो risk profile है वो इस तरह की नहीं है कि आपकी पूरी capital चली जाएगी या आपका जो account है जो trading capital है उसमें एक बड़ा dent आपका पड़ेगा अगर आप कुछ भी नहीं करते हो क्यों क्योंकि यहाँ पे आपका risk है वो already defined है आपका जो risk हो छोटा सा होता है एक load में अगर आप trade करते हो तो आपका जो risk हो बहुत बड़ा नहीं है इस तरह का नहीं है कि आप उसको manage ना कर पाओ या उसकी वज़े से आपको trading ही छोड़नी पड़े लेकिन हाँ जैसे straddle होगी strangle होगी या naked option selling होगी यह काफी dangerous strategies होती है यहाँ पे अगर आपको adjustment नहीं आते हैं तो यहाँ पे एक गलती आपके पूरे account को कर सकती है और आपको सीधा market से बाहर कर सकती है लेकिन यह जो strategy है यह आप trade कर सकते हो beginner जो है उनको मैं सभी को यह recommend करता हूँ कि आप यहाँ से start कीजिए iron condor होगी iron fly होगी इनको आप trade कीजिए क्योंकि यहाँ पे अगर आप adjustment करते हो तब तो आप almost all the times इसमें profitably बाहर निकल सकते हो आप manage कर सकते हो लेकिन अगर आप adjustment नहीं भी कर पाते मान लीजे आपको इतने knowledge नहीं है एक beginner से basically ऐसे गलती हो सकती है कि हम यह मान के चल सकते हैं कि एक beginner है तो उसको बहुत ज़्यादा knowledge नहीं होगी adjustments की तो as a beginner अगर आप इसको trade करते हो और आप adjustment नहीं भी कर पाते हो तो भी आपको बहुत ज़्यादा कोई loss नहीं होगा क्योंकि इसमें जो maximum loss है वो छोटा सा होता है जिसको आप easily bear कर सकते हो apart from this same iron fly के उपर ही मैंने एक course भी बना रखा है mastering iron fly यह 20 hours long course है इसका जो content है यह 20 गंटे का है अगर आप चाहो तो इसके लिए opt कर सकते हो नीचे मैंने description में link दे दिया है option seller की जो app है उसको आप download कर सकते हो वहाँ पे आप कोई course देखने को मिल जाएगा और अभी इस पे offer भी चला रखा है तो चलिए अब आज के इस वीडियो को यहीं पे खतम करते हैं thank you so much for watching the video I hope यह वीडियो आपको पसंद आया होगा आज आपने कुछ नया सीखा होगा अगर वीडियो अच्छा लगा तो make sure आप वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें अब आपल साइनिगोफ